News website case study like आप लोगों का सबसे डिमांडेड टॉपिक इसके रिलेटेड मुझे इंस्टाग्राम पर बहुत सारे मैसेज आए यूट्यूब वीडियो में बहुत सारे कमेंट आए कि भाई news website पर Case Study बनाओ, हमें news website पर Case Study चाहिए, news website पर कैसे काम करना है, कैसे आर्टिकल लिखने हैं, उसमें एसईओ करना है नहीं करना है, बैकलिंक बनाना है नहीं बनाना, और भी बहुत सारे डाउट आप लोगों के। तो इस Case Study में वो सभी क्लियर करने वाला हूँ। एंड सबसे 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 इंपॉर्टेंट थिंग कि news website पर अगर हम काम करते हैं तो जो बड़ी बड़ी ऑलरेडी news website हैं जो मिलियंस में ट्रैफिक ले रही हैं, उनको कैसे बीट करना है, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है news website case study का। तो इसके बारे में भी जो हमारा मास्टर स्ट्रोक है, जो कि आप कह सकते हो कि सबसे मेन ट्रिक है कि बड़ी बड़ी वेबसाइट को कैसे बीट करना है, वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताने वाला हूं। तो वीडियो आपको कंप्लीट देखनी पड़ेगी, सारी चीजें, वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, but trust me guys, I can bet you on that news website पर ऐसी Case Study आपने नहीं देखी होगी। सारे डाउट्स क्लियर करने वाला हूं। I think video का इतना ओवरव्यू काफी है, तो वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सो गाइज, news website क्या होती है मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं, आप सभी लोगों को पता है कि जिस पर आप न्यूज डालते हो एंड वहां से आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक आता है और यहाँ पे आप मेन अर्निंग करते हो एडसेंस से। बट फिर भी news website के मैं कुछ आपको इंपॉर्टेंट बेनिफिट बता देता हूँ, मैंने यहाँ पर नोट डाउन करके रखे हुए हैं, सारी चीजें इन डिटेल में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बेनिफिट ऑफ news website. अब यहाँ पर सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट बेनिफिट, आपको यहाँ पर एसईओ की बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं है। अगर आपकी कोई और वेबसाइट है तो उसमें आपको एसईओ करना पड़ेगा, ऑफ पेज करना पड़ेगा, ऑन पेज करना पड़ेगा। अगर आप एक news website चला रहे हो, उसमें आपने क्वालिटी कंटेंट दे दिया प्लस उसका ऑन पेज एसईओ कर दिया, वो इनफ है। इतना करने पर ही आपकी वेबसाइट पर भर भर के ट्रैफिक आने वाला है, अगर जो स्ट्रेटजीज इस वीडियो में बताने वाला हूं आप उसे इंप्लीमेंट करोगे तो। दूसरी चीज, नो नीड ऑफ बैकलिंक, इसमें आपको कोई भी बैकलिंक बनाने की जरूरत नहीं है, उसका लाइव प्रूफ मैं आगे जाके आपको वीडियो में बताने वाला हूं। तीसरी चीज, फास्ट रैंकिंग। आपको लाइक अगर आपने सही कंटेंट लिखा है, ऑन पेज एसईओ करा है और सबसे पहले उस आर्टिकल के बारे में लिखा है, तो trust me guys, within few hours, मैं बोल सकता हूं एक या दो घंटे में आपकी वेबसाइट टॉप पेज पे रैंक होगी और आपको वहां पे भर भर के ट्रैफिक आने वाला है। उसका प्रूफ भी मैं आगे जाके आपको वीडियो में दिखाने वाला हूं। उसके बाद फास्ट इंडेक्सिंग, वो तो होनी होनी है क्योंकि आप लेटेस्ट न्यूज़ को कवर कर रहे हो तो आपकी फास्ट इंडेक्सिंग होगी होगी। उसके बाद क्विक अर्निंग, जैसा कि मैंने बताया, अगर आप बढ़िया कंटेंट लिखते हो, बढ़िया एसईओ करते हो, ऑन पेज एसईओ, और वहां पर आप उसे इंडेक्स हो जाती है तो विद इन फ्यू आवर्स वो आपकी पोस्ट रैंक होने लग जाएगी। रैंक होगी तो ट्रैफिक आएगा, ट्रैफिक आएगा तो अगर उस पर एडसेंस अप्रूवल तो आपके एडसेंस से अर्निंग होगी। तो ये कुछ बेनिफिट है। अगर आपको और डिटेल में देखो, मैं ऐसे ही बात नहीं कर रहा हूं, अगर आपको जानना है, मैंने एक एक्सपेरिमेंट करा था news website पे, उस एक्सपेरिमेंट में मैंने एक पोस्ट से एक दिन का तीस प्लस डॉलर अर्न किया था। अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो वो भी मैंने बनाई हुई है। आपको क्या करना है, सीधा यूट्यूब पे जाओ, यूट्यूब पे जाने के बाद सर्च बार में सर्च करो make money online. Make money online आप जैसी सर्च करोगे, नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करना, चौथे या पांचवें नंबर पे आपको मेरी ये वीडियो मिल जाएगी।
Earn thirty plus dollar in a day. मैंने अपना एडसेंस का अर्निंग प्रूफ यहाँ पे दिखाया है, तो इस वीडियो को जाके जरूर से देखना, यूट्यूब पे जाके सर्च करना मेक मनी ऑनलाइन, चौथे पांचवें नंबर पर आपको ये वीडियो मिल जाएगी, जाके इसे देखो गाइस, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, बहुत ही वैल्यू आपको इससे मिलने वाली है। अब बात करते हैं हमारी नेक्स्ट चीज़ की कि news website में आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए होंगी। news website स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले तो आपको चाहिए एक strong server for news website. Strong server यानी कि एक बढ़िया होस्टिंग, क्योंकि आपको पता है news website पर भर भर के ट्रैफिक आता है अगर आपकी पोस्ट रैंक हो गई, एंड उस केस में अगर आप कोई चीप होस्टिंग या बेकार होस्टिंग यूज कर लोगे आपकी वेबसाइट डाउन जाएगी और जो पोस्ट रैंक हो रही है वो भी सारी डाउन चली जाएगी। तो आपको कोई भी चीप होस्टिंग या बेकार होस्टिंग यूज नहीं करनी है, एक बढ़िया स्ट्रॉन्ग सर्वर आपको यूज करना है। उसके बाद आपको दूसरी चीज चाहिए ऑन पेज एसईओ चेकलिस्ट। जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आप ऑन पेज बढ़िया से करते हो तो आपकी पोस्ट बिल्कुल रैंक होने वाली है। तीसरी चीज़ आपको चाहिए एक light weight WordPress theme. Light weight WordPress theme होगी तो आपकी वेबसाइट जल्दी से जल्दी लोड होगी एंड वेबसाइट स्पीड एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है एंड वो थीम आपकी स्कीमा ऑप्टिमाइज होनी चाहिए। उसके बाद आपको चाहिए कैशे प्लगइन, यानी कि W P Rocket premium plugin आपको चाहिए जो कि 49 डॉलर का है, और एक light weight theme generate press theme चाहिए जो कि आपको 49 डॉलर की मिलती है। ये चीज़ें आपको चाहिए, एक स्ट्रॉन्ग सर्वर चाहिए। उसके बाद D A P A checker, इसका यूज़ क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। Website Age Checker वो आपको मैं बताने वाला हूँ। अब अगर मैं बात करूँ आपको कौन सी होस्टिंग लेनी चाहिए, तो गाइज यहाँ पर चीप होस्टिंग आपको कोई भी नहीं लेनी है, बट यहाँ पर आप A2Hosting ट्राई कर सकते हो, बिल्कुल अफोर्डेबल होस्टिंग है, कुछ छः से सात हज़ार में आपकी एक साल की होस्टिंग आ जाएगी। और गाइज अभी अभी इस पर 72% का ऑफ भी चल रहा है। गाइज देखो 72% का ऑफ है, पता नहीं है कब एंड हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो अनलिमिटेड एसएसडी स्पेस मिलता है आपको, free and easy site migration, free automatic update, easy money back guarantee, speed optimization for WordPress, 99% up time, 24/7 customer support, free SSL certificate. तो डिस्क्रिप्शन में मैंने A2Hosting का लिंक दे रखा है, उस पर जाओ, यहाँ पर आप पहुंच जाओगे, गेट स्टार्टेड पर क्लिक करो और आपको जो भी प्लान यहाँ पे चाहिए वो आप प्लान ले सकते हो। मेरा रिकमेंडेशन है कि आप यहाँ पर इसका ड्राइव प्लान लो। अगर आप एज अ न्यूबी, अगर आप नए नए स्टार्ट कर रहे हो तो ड्राइव प्लान इसका बेस्ट है। अगर आप थोड़ा और इन्वेस्ट कर सकते हो और ट्वेंटी एक्स फास्टर आपको स्पीड चाहिए तो टर्बो बूस्ट आप ले सकते हो। तो ये एक स्ट्रॉन्ग सर्वर मैं आपको रिकमेंड करता हूँ। अब यहाँ पर अगर आप डिस्क्रिप्शन में मेरा एफिलिएट लिंक है, उस लिंक से जाके आप होस्टिंग लेते हो तो मुझे कुछ कमीशन मिलेगा, तो इन रिटर्न आपको कुछ रिटर्न करना मेरा भी फर्ज बनता है। सो अगर आप डिस्क्रिप्शन के लिंक से जाके A2Hosting लेते हो तो यहाँ पर देखो जो ऑन पेज एसईओ चेकलिस्ट 49 डॉलर की, मैं सिर्फ ऑन पेज एसईओ करके कैसे अपनी पोस्ट को रैंक कराता हूँ, 49 डॉलर की वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दे दूंगा। Generate press premium theme 49 dollar की ओरिजिनल विद लाइसेंस की आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। Cache plugin W P Rocket premium plugin free of cost आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने यहाँ पर आपको बता दिया है, अगर आप डिस्क्रिप्शन के लिंक से जाके A2Hosting लेते हो तो generate press premium theme, W P Rocket, on page SEO checklist और भी बहुत सारे बोनसेस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे मेरी तरफ से। ये सिर्फ लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए ऑफर है। तो आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करो, वहाँ से A2Hosting परचेज करो and blogging QnA at the rate Gmail dot com पर मुझे इनवॉइस भेज देना, आपको आपके प्रीमियम बोनसेस मिल जाएंगे। अब गाइस बात करते हैं कि वेबसाइट में जो news website है वहाँ पर आपको काम कैसे करना है। देखो मैं यहाँ पर आपको कुछ एग्जाम्पल्स दिखाता हूँ। बेसिकली रिसर्च करके मैंने ये कुछ वेबसाइट निकाली हैं। ये देखो अभी बिहार न्यूज़ डॉट कॉम ये एक वेबसाइट है, उसके बाद front line twenty four dot com ये एक वेबसाइट है, उसके बाद भोजपुरी सरगम डॉट कॉम ये एक वेबसाइट है, द ये है the H D news dot in ये एक वेबसाइट है, live daily news twenty four dot com ये एक वेबसाइट है। अब ये बिल्कुल नई वेबसाइट है, ये मैंने रिसर्च करके निकाली है। सो अगर मैं, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर बताया था, आपको D A P A checker चाहिए, Website Age Checker चाहिए, तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में आपको ये फ्री टूल मैंने बना रखे हैं, D A P A checker और Website Age Checker भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। सो सबसे पहले जो भी वेबसाइट आपको काम कैसे करना है, देखो news website पे लोग पूछते हैं ना कि भाई हम हाई डी ए पी ए वाली वेबसाइट या फिर जो बड़ी बड़ी news website है उनको हम बीट कैसे करेंगे, तो एक्चुअली आपको उनसे कॉम्पीट करना ही नहीं है। जो बड़ी बड़ी news website होती हैं वो जो है फुल जो टॉप लेवल पे होती है उन पे काम करती हैं, बट आपको news website में एक माइक्रो निश पे आना है। जैसे कि मैं बात करूं, जो बड़ी बड़ी news website होती हैं वो सारी न्यूज़ कवर करती हैं, सारी न्यूज़ यानी कि बड़ी बड़ी न्यूज़ कवर करती हैं। वहीं आपको क्या करना है, आपको एक छोटा news website ओपन करना है, या फिर आप स्टेट लेवल पे कह लो, फॉर एग्जाम्पल आप सिर्फ बिहार के लिए एक news website क्रिएट करो। अब उसमें क्या होगा कि आप सिर्फ बिहार के रिलेटेड न्यूज़ कवर करोगे, उस केस में आपकी अथॉरिटी बनेगी, और जो बड़ी-बड़ी news website है वो बिहार की सारी न्यूज़ कवर नहीं करती होंगी। बट आपको क्या करना है, बिहार पे या हरियाणा पे या पंजाब के कोई भी एक स्टेट ले लो, उस एक स्टेट पे आप एक डेडिकेटेड न्यूज़ blog बनाओ, या फिर उसके भी अंदर चले जाओ, जैसे बिहार में आप पटना पे आप एक न्यूज़ blog बना दो, या फिर यूपी में लखनऊ पे एक बना दो, जहां पर भी आपको सही लगे, या फिर जहां पे आप रहते हो उसी स्टेट की उसी सिटी का एक न्यूज़ blog बनाओ, वो बेस्ट होगा। उस केस में क्या होगा कि आपकी अथॉरिटी news website से बढ़िया होगी और आपकी पोस्ट जल्दी रैंक होगी। उसका प्रूफ मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, जितनी भी वेबसाइट मैंने अभी आपको बताई, जैसे आप ये देख सकते हो अभी बिहार न्यूज़ डॉट कॉम, ये पूरी वेबसाइट मेनली बिहार पे है, बिहार से रिलेटेड न्यूज़ कवर करती है। अब देखो इस वेबसाइट का मैं आपको दिखाता हूँ, जैसा कि मैंने आपको बताया था ना D A P A checker चाहिए। सो पहले हम इस वेबसाइट का D A P A check कर लेते हैं। तो इसको मैं करता हूँ कॉपी लिंक को, और ये हमारा D A P A checker है, इसका लिंक मैंने टूल का फ्री टूल है, इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब हम इसका D A P A check करते हैं और इस वेबसाइट की एज भी चेक करते हैं। तो Website Age Checker टूल का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। यहाँ पर आओगे कुछ ऐसा इंटरफेस है, यहाँ पर आपको जो भी वेबसाइट की एज चेक करनी है कि कितनी पुरानी, यहाँ पर उसका यूआरएल डालो, गेट डोमेन एज पर क्लिक कर दो। सो आप देख सकते हो इस वेबसाइट की डोमेन अथॉरिटी डी ए सिर्फ एक है, पेज अथॉरिटी सिर्फ थ्री है। सो यहाँ से आपको एक आइडिया मिल गया, बहुत ही नई वेबसाइट है। उसके बाद अगर हम इस डोमेन की एज चेक करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो zero years two eighty seven days, सिर्फ टू एट्टी सेवन डेज पुरानी ये वेबसाइट है।
आठ जून 2020 आप खुद देख सकते हो, सिर्फ 287, हार्डली 287 हो गया आई थिंक, चार पाँच महीने पुरानी ये वेबसाइट है, आपको खुद दिखेगा। अब यहाँ पर एच में जाके हम इसको देखते हैं कि इस वेबसाइट का स्टैट्स क्या है। ये हमने अभी बिहार न्यूज़ इसको कॉपी करा और एच में जाके हम डालते हैं। यहाँ पर अगर आपको एच चीप प्राइस में चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जाके ले सकते हो, मैं भी वहीं से यूज़ करता हूँ। अब यहाँ पर देखो इस वेबसाइट का, जैसे कि मैंने आपको बताया था news website में आपको ना ही बैकलिंक चाहिए ना ही एसईओ चाहिए। तो इस वेबसाइट का देखो सिर्फ चार पाँच महीने में सिर्फ 18 बैकलिंक है, 14 रेफरिंग डोमेन है, 2.6 के इसके ऑर्गेनिक कीवर्ड है जो कि सर्च इंजन में रैंक हो रहे हैं। और यहाँ पर देखो ऑर्गेनिक ट्रैफिक इसका दिखा रहा है 27, बट एच आपको जो है एस्टिमेट बताता है, एक्चुअल ट्रैफिक नहीं बताता। तो आप मान के चलो इसको 10 या 20 से मल्टीप्लाई कर लो, इतना इस वेबसाइट पर ट्रैफिक होगा। मैं मान के चलता हूं कि इस वेबसाइट पर आराम से तीन से चार हज़ार का मंथली ट्रैफिक होगा। और ये वेबसाइट जैसे जैसे और पोस्ट डालती जाएगी वैसे वैसे इसका ट्रैफिक बढ़ता जाएगा और इसकी अर्निंग भी बढ़ती जाएगी। तो Case study आप लोगों के सामने, आपको क्या करना है, एक छोटे रीजनल बेस पे, जो सबसे मेन टॉपिक है कि आपको बड़ी बड़ी news website को कैसे कम्पीट करना है, आपको उनसे कंपटीशन करना ही नहीं है। आपको एक छोटे लेवल पे news website ओपन करनी है, उसमें अथॉरिटी बनाओ एंड जैसे उस पर ट्रैफिक आने लग जाए तब आप बड़ी बड़ी न्यूज़ भी कवर करने लग जाओ। उस केस में आपकी फिर बड़ी बड़ी न्यूज़ पे भी आपकी पोस्ट रैंक होगी। ऐसी ये तो थी हमारी चलो बिहार वाली। अब दूसरी एक और वेबसाइट मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो भोजपुरी संगम डॉट कॉम। ये जिस भी बंदे की वेबसाइट है उसने क्या करा, सिर्फ भोजपुरी के रिलेटेड एक blog बनाया। अब वो इसमें बॉलीवुड से रिलेटेड न्यूज़ ज़्यादा डालता है कि कौन सी मूवी आई, कौन सा गाना आया। सो यहाँ पर देखो एक बहुत माइक्रोनिश आ गया भोजपुरी में, भोजपुरी में भी सिर्फ ये बॉलीवुड न्यूज़ को कवर करता है। अब अगर हम इसका भी लिंक कॉपी करते हैं, इसका लिंक मैंने कॉपी करा, DAPA चेकर में गए, हम इसका DAPA भी चेक करेंगे और इसकी डोमेन की एज भी चेक करेंगे। मैं आपको दिखाने वाला हूँ। लाइक ऐसे आपको news website पे काम करना, आपको बड़ी बड़ी वेबसाइट से कॉम्पीट ही नहीं करना है, आपको एक अपना छोटा रीजनल blog बनाना है एंड उसको आपको धीरे धीरे ग्रो करना है। आप देखो पेज अथॉरिटी सिर्फ चार है, डोमेन अथॉरिटी सिर्फ तीन है, और वेबसाइट की एज चेक करें तो यहाँ पर देखो सिर्फ 164 डेज, जो पिछली वाली वेबसाइट थी उससे भी कम दिन पुरानी ये वेबसाइट है, सिर्फ एक दिन पुरानी ये वेबसाइट है। और अगर मैं इसको जाके एच में डालता हूँ तो अगेन आपको वही देखने को मिलेगा, बहुत सारे कीवर्ड पर रैंक कर रही है, अच्छा खासा ट्रैफिक है, बैकलिंक बहुत कम है। यहाँ पर आप खुद देखो सिर्फ एक बैकलिंक है, सिर्फ एक बैकलिंक, रेफरिंग डोमेन इतने। और ये देखो सिर्फ 164 डेज में ये वेबसाइट 563 कीवर्ड पर रैंक कर रही है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया फास्ट रैंकिंग मिलेगी, फास्ट इंडेक्सिंग होगी और क्विक अर्निंग होगी। सो यहाँ पर अभी इसका ऑर्गेनिक ट्रैफिक आपको वन दिखा रहा है, बट आप मान के चलो इस वेबसाइट पर भी आप कहीं ना कहीं हज़ार पंद्रह सौ का मंथली ट्रैफिक इस पर होने ही वाला है। तो ऐसे ही आप जितनी भी वेबसाइट मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, the H D news dot com, इसको भी चलो मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ।
तो इस तरीके से आपको काम करना है। बहुत से लोग पूछते हैं ना कि भाई news website पे हम कम्पीट कैसे करें बड़ी बड़ी वेबसाइट को। अब आपको ये तो मैंने बता दिया आपको क्या करना है, एक रीजनल blog सिलेक्ट करना है। यहाँ पर देखो इसका भी डीए सिर्फ आठ है, पेज अथॉरिटी फोर्टीन है। और अगर हम वेबसाइट की बात करें तो एक साल, ये थोड़ी पुरानी वेबसाइट है द एच डी न्यूज़, आप मान के चलो एक से डेढ़ साल पुरानी है। और आप यहाँ पर देखो एक से डेढ़ साल की पुरानी वेबसाइट में इसने कितने बैकलिंक बनाए, इसके ऑर्गेनिक कीवर्ड कितने और इसका ट्रैफिक कितना है, आप खुद यहाँ पर देखो। और लाइक ऐसे ही आपको काम करना है news website पे। अब यहाँ पर देखो सिर्फ 61 बैकलिंक्स है, ओनली 61, 17 रेफरिंग डोमेन है, ऑर्गेनिक कीवर्ड लोड होने देते हैं एंड ऑर्गेनिक ट्रैफिक हम लोड होने देते हैं। यहाँ पर देखो 742 यहाँ पर ऑर्गेनिक कीवर्ड। तो इस तरीके से आपको काम करना है। कुछ ये मैंने वेबसाइट बताई है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपकी आती है, आपको मतलब मैंने ये तो बता दिया कि आपको छोटे लेवल पे काम करना है। अब अगर आपके पास blog टॉपिक फाइंड करने के आइडियाज़ नहीं है तो आपको क्या करना है, जैसे मैंने आपको ये सारी वेबसाइट दिखाई, कोई भी एक वेबसाइट पकड़ लो आप, उस वेबसाइट को आपको सेम रेप्लिकेट कर देना। रेप्लिकेट मतलब जो news, for example Bihar news dot com एक वेबसाइट है जो कि रीजनल blog है, सिर्फ बिहार से रिलेटेड वो कवर करता है। या फिर उसके अंदर भी आप एक पटना न्यूज़ करके कोई वेबसाइट ओपन कर दो, उसमें सिर्फ पटना की आपको न्यूज़ कवर करनी है। अगर कोई ऐसी वेबसाइट है तो उसको सेम आपको रेप्लिकेट करना है, जो न्यूज़ वो वेबसाइट डाली है वही न्यूज़ आप डालो। क्योंकि यहाँ पर जैसे जैसे आप डाउन जाते जाओगे, जैसे जैसे आप नैरो डाउन करते जाओगे, वैसे वैसे आपका जो ट्रैफिक है बहुत बढ़ता जाएगा। ऐसा नहीं कि नैरो डाउन कर दोगे तो ट्रैफिक कम हो जाएगा, ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है और news website में ट्रैफिक आपको पता है कितना भर भर के मिलता है। सो सबसे मेन चीज़ आपको क्या करना है, जो भी बंदा एक ऐसी थोड़ी रिसर्च करके एक ऐसी वेबसाइट फाइंड आउट कर लो जो कि छोटे लेवल पर काम कर रही है एंड उसको सेम आपको रेप्लिकेट करना है। वर्डप्रेस पर blog बनाओ एंड जो न्यूज़ वो कवर कर रहा है उसी न्यूज़ को आप अपने वर्ड में लिख के उसका ऑन पेज एसईओ करके अपनी वेबसाइट पर डाल दो। और trust me guys, I can bet you on that, आप इससे आपको अर्निंग होने लग जाएगी। दूसरा तरीका आप क्या कर सकते हो, आप एक माइक्रोनिश, आप एक डोमेन सिलेक्ट कर लो। फॉर एग्जांपल मैं मान के चलूँ, आप अगर आपको जर्नल न्यूज़ पे ही कवर करना है, आपको कोई माइक्रोनिश नहीं बनाना, तो सिंपल कुछ भी डोमेन नेम ले लो एंड उसके बाद आपको फाइंड ट्रेंडिंग टॉपिक्स पे काम करना है। ट्रेंडिंग टॉपिक्स पे कैसे काम करना है, आपको यूज़ करना है गूगल ट्रेंड्स का। तो क्या करो, सीधा आओ गूगल ट्रेंड्स पर। गूगल ट्रेंड्स पर आने के बाद यहाँ पर जाओ आप ट्रेंडिंग सर्चेज में, और ट्रेंडिंग सर्चेज में जाने के बाद अपनी यहाँ से कंट्री सिलेक्ट कर लो। फॉर एग्जांपल हम कर रहे हैं इंडिया, इंडिया कर लिया। अब यहाँ पर आप देखो डेली सर्च ट्रेंड, जो हर दिन जो सर्चेज हो रहे हैं वो आपको यहाँ पर मिलते हैं। तो यहाँ पर जितने भी डेली के सर्चेज मिलते हैं उन सब पे आपको पोस्ट लिखनी है। जितना जल्दी और जितना बढ़िया ऑन पेज एसईओ के साथ पोस्ट लिखोगे आपको मिलेगा। यहाँ पर देखो अभी आज के दिन में वर्ल्ड वाटर डे है, तो उसके ऊपर अगर आप पोस्ट लिखते तो आपको यहाँ पर रैंक हो जाती। बिहार दिवस या फिर बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारे आपको यहाँ पर देखो इन पर डेली के बीस बीस हज़ार के सर्चेज हैं। अगर आपकी एक पोस्ट भी रैंक हो जाती है तो एक पोस्ट से आप कहीं ना कहीं दस बारह हज़ार का डेली ट्रैफिक ला सकते हो। सो आपको क्या करना है, गूगल ट्रेंड पर आओ, कंट्री सिलेक्ट करो, डेली सर्चेज ट्रेंड, और जहाँ पर जितने भी आपको टॉपिक मिल रहे हैं उन सभी टॉपिक पर आपको लिखना है, आ, उन सभी टॉपिक उन सभी टॉपिक पर आपको ब्लॉग पोस्ट लिखनी है। अब यहाँ पर ध्यान रखना है, सभी टॉपिक पे ब्लॉग पोस्ट लिखोगे तो आपके सारे के सारे टॉपिक रैंक नहीं होंगे, उनमें से कुछ ही टॉपिक रैंक होंगे एंड जो कुछ टॉपिक रैंक होंगे उनसे आपको डेली का हज़ारों में ट्रैफिक आएगा। और उसके बाद ये जो रियल सर्च ट्रेंड है इसको भी फॉलो करो, जैसे ये है, इस तरीके के कंटेंट आप लिखो। अब मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखो मंगेश भारद्वाज डॉट कॉम जो कि एक्सपेरिमेंटल blog है, तो इस पे मैंने क्या करा था मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर अगर मैं blog सेक्शन में जाता हूँ तो ये मैंने यहाँ पर कुछ ऐसे ही गूगल ट्रेंड्स का, यहाँ पर गूगल ट्रेंड का यूज़ करके मैंने कुछ ब्लॉग पोस्ट लिखे थे। सो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे देहाती डिस्को मोशन पोस्टर, ये मैंने गूगल ट्रेंड से ही लिखा निकाला था, ये मैंने गूगल ट्रेंड से ही निकाला था। उसके बाद जियो कॉलर ट्यून, ये तो सेम पोस्ट है, जैसे ये वाला तमिल रॉकर्स वाला हो गया। उसके बाद फ्री ब्लॉगर टेम्पलेट, उसके बाद यहाँ पर देखो तड़प सुनील सेठी सन, ये मैंने गूगल ट्रेंड से निकाल के यहाँ पर एक पोस्ट लिखा। इलोन मस्क का ये वाला मैंने गूगल ट्रेंड से निकाला। उसके बाद यूपी पंचायत इलेक्शन ये वाला भी निकाला, ये आप देख सकते हो। और उसके बाद ये वाला भी मैंने गूगल ट्रेंड से निकाला था। और ये अब मैंने यहाँ पर कुछ गूगल ट्रेंड से निकालकर 8-10 ब्लॉग पोस्ट लिखी थी, जिनमें से मेरी ये वाली जो पोस्ट थी द इंडियन टॉय फेयर, ये वाली मेरी पोस्ट इंस्टेंट रैंक हो गई और मुझे इस पोस्ट से बहुत अच्छा ट्रैफिक आया। अगर मैं आपको गूगल ट्रेंड में जाके दिखाऊं तो यहाँ पर हम देखते हैं, यहाँ पर ये आएगा, यहाँ पर इंडियन टॉय फेयर के ऊपर जिस दिन ये लॉन्च हुआ था, अगर हम देखें मैंने ये पोस्ट कब लिखी थी, आ, फैब में 27 फैब को हम जाते हैं, यहाँ पर देखते हैं कि वहाँ पर उस दिन डेली सर्चेस क्या थे। तो ये अभी तो मार्च ही चल रहा है, तो हम और लोड करते हैं और यहाँ पर हमें फैब में जाना है। उस टाइम पे जब ये 27 फैब को जब ये इंडियन टॉय फेयर लॉन्च हुआ था तब बहुत कम कंपटीशन था और मैंने गूगल ट्रेंड पर यहाँ पर देखा इस टॉपिक पर लोग बहुत ज़्यादा सर्च कर रहे हैं। तो जितने भी आपको यहाँ पर टॉपिक मिलते हैं सभी टॉपिक पर आप लिखो एंड डेफिनेटली उनमें से एक दो आपकी पोस्ट रैंक होगी एंड उन दो एक दो पोस्ट से आपका बहुत अच्छा खासा ट्रैफिक आने वाला, ट्रस्ट मी। जो मैंने आपको न्यू जो मैंने आपको थर्टी डॉलर पर डे वाली Case Study है उसमें भी मैंने यही चीज़ करी थी। मैंने एक ट्रेंडिंग टॉपिक पे आर्टिकल लिखा था एंड उस एक आर्टिकल से, सिर्फ एक आर्टिकल से मैंने यहाँ पर तीन सौ डॉलर कमाए थे। तो वो वीडियो ज़रूर से देख लेना, यूट्यूब पे जाओ, अर्न मनी ऑनलाइन सर्च करो, तीसरी चौथी वीडियो आपको मेरी मिल जाएगी, जाके उसे चेकआउट करो। यहाँ पर हम थोड़ा और लोड करते हैं और देखते हैं जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, क्योंकि आपको पता है blogging QnA पर जो भी चीज़ें होती है मैं प्रैक्टिकल करता हूँ, उनके रिजल्ट आते हैं, देन मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कैसे मैंने उस पर काम करा था और वहाँ पर वो ये जो द इंडियन टॉय फेयर था ये वाला मेरा आर्टिकल यहाँ पर रैंक हुआ था। यहाँ पर देखो जैसे 27 फैब को ये आप देख सकते हो, यहाँ पर 27 फैब को यहाँ पर आप देखो द इंडियन टॉय फेयर 2021, उस टाइम पे इसके 50 के सर्चेस थे और 27 फैब को ही मैंने ये पोस्ट लिख दी द इंडियन टॉय फेयर के ऊपर जो भी सारी डिटेल है मैंने ऑन पेज एसईओ करा और मेरी ये पोस्ट रैंक हो गई। सो आपको क्या करना है, यहाँ पर जितने भी जो पोस्ट है ना उन पर आपको आर्टिकल लिखना है। जैसे कि अगर मैं आपको और दिखाऊँ तो यहाँ पर हिमा दास के ऊपर और भी मैंने कई सारी पोस्ट लिखी थी, तो उन सब के ऊपर आपको काम करना है एंड आपकी यहाँ पर एक ना एक पोस्ट ज़रूर से आपकी डेफिनेटली यहाँ पर रैंक होने वाली है। तो ऐसे आपको काम करना है। अब मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ। ये देखो द इंडियन टॉय फेयर, अगर आज के टाइम पे भी इसको लिखे हुए 27 फैब को मैंने लिखा था, ऑलमोस्ट एक महीना होने वाला है। अगर अभी भी जाके आप सर्च करते हो the Indian toy fair 2021 log in, so यहाँ पे फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और उसके बाद फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, यहाँ पर देखो सिक्स्थ नंबर पर मेरी ये पोस्ट रैंक हो रही है। और इस पोस्ट का मैंने क्या करा, सीधा एक बढ़िया क्वालिटी कंटेंट लिखा, सारी डिटेल दी और ऑन पेज एसईओ करा और मेरी ये पोस्ट जब मैंने लिखी थी 27 फेब को, उसी दिन दो घंटे के अंदर फर्स्ट पोजीशन पर ये रैंक हो रही थी और मुझे इस पोस्ट से 8000 का ट्रैफिक मिला था उस एक सिंगल डेज। अब इसको काफ़ी पुराना हो गया, फिर भी यहाँ पर आप देखो ये सिक्स्थ नंबर पर लॉगिन, उसके अभी भी देखो आप ये सिक्स नंबर पर रैंक कर रही है, आप खुद जाके चेकआउट कर लेना, या फिर आप करते हो the Indian toy fair 2021 login page, तो यहाँ पर भी कहीं ना कहीं मेरी ये पोस्ट रैंक हो रही होगी। यहाँ पर आप देख सकते हो first, second, third, fourth, fifth, fifth number पर बहुत सारे मल्टीपल कीवर्ड पर ये रैंक हुई थी। तो ऐसे आपको news website पे काम करना है, या तो एक फाइंड कर लो माइक्रोनिश एंड उस वेबसाइट पे जो जो न्यूज़ कवर हो रही है उन सबको रेप्लिकेट कर दो, या फिर दूसरा बेस्ट ऑप्शन ये है गूगल ट्रेंड पर जाओ, डेली सर्च में जाओ और यहाँ पर जितने भी आपको डेली सर्च के टॉपिक मिलते हैं सब पे आप आर्टिकल लिख दो, कोई ना कोई आर्टिकल आपका डेफिनेटली रैंक होगा। अब ये उम्मीद मत रखना कि आपके सारे रैंक होंगे। अगर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर आप देखो मैंने कितने सारे आर्टिकल पे लिखा था, टॉय फेयर पे भी लिखा था, अमीषा पटेल पे भी लिखा था, यूपी पंचायत पे भी लिखा था, ये जो एलोन मस्क का स्टारलिंक ब्रॉडबैंड है उस पर भी लिखा था, तड़प जो मूवी है उसके ऊपर भी लिखा था, बट इन चार पांच आर्टिकल में से मेरा ये आर्टिकल रैंक हुआ, तो और उसी एक आर्टिकल से मुझे इतना ट्रैफिक मिला। सो आपको ऐसे ही काम करना है। आई होप सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। मैंने आपको बता दिया news website पे आपको क्या क्या करना है, कौन सी होस्टिंग लेनी है, कैसे आपको काम करना है, कैसे आपको आर्टिकल लिखने हैं, क्या क्या चीज़ें हैं। आई होप सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो ताकि आपके लिए और भी ऐसी Case Study लेके आता रहूं। एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना लेटेस्ट अपडेट के लिए, वहां पर मैं अर्निंग प्रूफ, वहां पर मैं अर्निंग प्रूफ, ट्रैफिक प्रूफ सब कुछ बता देता हूं। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना। एंड मैं मिलता हूँ आपको एक और नई एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care, have fun.